विद्यार्थियों, श्री श्रेयस विद्यालय हिंदी माध्यम कक्षा पांचवी विषय पर्यावरण, जिसमें अब हम पाठ तेरह की शुरुआत करेंगे। देखिए, पाठ तेरह का नाम है रुधिर परिवहन। तो चलिए सोचिए और कहिए, क्या आपने घड़ी की टिक टिक सुनी है? हाँ, मैंने घड़ी की टिक टिक सुनी है। जब मेरे घर पे लाइट नहीं थी तब मैंने सुनी थी। अब देखिए आगे, देखिए डॉक्टर को छाती पर स्टेथोस्कोप लगाकर सुनते हुए देखा होगा। हाँ, हमने देखा है। क्या डॉक्टर को कान में क्या सुनाई देता है? तो डॉक्टर को कान में धड़कनों की आवाज़ सुनाई देती है। क्या आपके हृदय में की धड़कन की धड़कन सुनी है? हाँ, हमने सुनी है। चलिए क्रियाकलाप, चित्र पर अवलोकन कीजिए। चित्र में बताए अनुसार अपना कान चित्र की छाती पर लगाइए। शांति से आवाज़ सुनिए। आवाज़ सुनाई देने पर धड़कन गिनिए। चलिए अब आगे अनुभव। मैंने मेरे कान मेरे मित्र की छाती पर रखा। मेरे कान में धड़ धड़ की आवाज़ सुनी थी और हृदय की धड़कन गिनने पर बहत्तर धड़कन होती है। चलिए प्रोजेक्ट, दो मित्र के नाम लिखिए। एक मिनट में होने वाली हृदय की धड़कन की संख्या गिनिए। धड़कन की संख्या लिखिए और दोनों थोड़े दौड़ाई। अब धड़कनों की संख्या नोट कीजिए। अब देखिए, धड़कनों की संख्या नोट कीजिए। सामान्य स्थिति में धड़कनों की संख्या दौड़कर आने वाले हृदय की धड़कनों की संख्या। तो यहाँ पे हमने राजू का नाम लिखा, फिर हमने रोहन का नाम लिखा, उसके बाद फिर हमने ममता का नाम लिखा। तो देखिए यहाँ पे हमें बताया गया है कि सामान्य स्थिति में बहत्तर, सत्तर, बहत्तर और दौड़कर आने के बाद हमें अलग-अलग संख्या बता दी गई है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। हमारा रुधिर शरीर में भ्रमण करता है, इसकी समझ पास में दिए हुए चित्र में देखकर समझे। रुधिर को शरीर में भ्रमण करने वाले अंगों में जानिए। देखिए इस तरीके से हमारे शरीर के अंदर भ्रमण करता है। अब देखिए रुधिराभिसरण अर्थात शरीर का रुधिर का शरीर में होने वाला परिवहन के हमारे शरीर के अंदर रुधिर ब्लड सर्कुलेशन कैसे हो रहा है। हार्ट रुधिर परिवहन के संलग्न महत्वपूर्ण अंग व्यक्ति का हृदय उसकी मुट्ठी से थोड़ा सा बड़ा होता है। हृदय फेफड़े के बीच स्थित होता है। रुधिर इस तरीके से हमारे शरीर के अंदर रुधिर का परिवहन चलता रहता है और जो हमारा हृदय होता है वो हमारी मुट्ठी से क्या होता है, थोड़ा सा बड़ा होता है। रक्त वाहिनियाँ रक्त वाहिनियाँ दो प्रकार की होती है, धमनी और शिरा। चलिए अब हमें यहाँ पर कुछ बताया है। समुचित खाने में सही का निशान लगाइए। अंगों के नाम पाचन, श्वसन और रुधिराभिसरण। हृदय हृदय तो रुधिराभिसरण, जठर तो पाचन अंग, फेफड़ा श्वसन के लिए, धमनी रुधिराभिसरण के लिए, मुंह पाचन के लिए, शिरा रुधिराभिसरण के लिए, छोटी आंत पाचन अंग के लिए है। नीचे दिए गए हृदय के चित्र को पूरा कीजिए और रंग पूर्ति कीजिए। देखिए इस तरीके का हृदय का चित्र हमें देखने को मिलता है। तो चलिए इस पार्ट में हमने रुधिर परिवहन और अपने धड़कनों के बारे में जानकारी ली कि हमारे शरीर के अंदर किस तरीके से ब्लड सर्कुलेशन होता है। इस पाठ में बताए गए जितने भी प्रश्नों के उत्तर है उनको आपको में और नोटबुक में पूर्ण करना है। इसके बाद में है पुनरावर्तन। तो पुनरावर्तन भी आपको अपनी किताब और नोटबुक में पूर्ण करना है कि हमने आगे के पाठ में कितना सीखा। चलिए धन्यवाद।